प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको जन्म कुंडली के बारहवें भाव में बुध का फल बताने वाला हूं। अगर आपकी जन्म कुंडली के बारहवें भाव में बुध किसी भी राशि और किसी भी लग्न के क्यों ना बैठे हो, आपको ये कैसा प्रभाव देंगे, आज इससे जुड़ी कुछ विस्तृत और सटीक जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। आप वीडियो को ध्यानपूर्वक देखते रहे, जिससे इस बुध का संपूर्ण प्रभाव आपको प्राप्त हो सके। बुध वाणी के, बुद्धिमत्ता के, हमारे ज्ञान के कारक होते हैं। जो चातुर्य मन में होता है, जो बुद्धि में चातुर्य होता है, परिस्थिति के अनुसार कार्य करने का जो गुण होता है, उसे बुध दर्शाने का कार्य करते हैं। बुध को कुमार ग्रह कहा गया है, यानी बालक ग्रह होता है। इसमें जल्दीबाजी और उत्सुकता थोड़ी ज्यादा होती है। जिसके साथ रहता है वैसा ही स्वरूप ये निर्धारित कर लेता है, वैसा ही निर्माण करके उसी में अपने आप को ढाल लेता है। किंतु कैसा प्रभाव मिलेगा जब बारहवें भाव में बुध होंगे? काल पुरुष की कुंडली के आधार पर देखें तो बारहवां भाव मीन राशि के अधीन आता है। ऐसे में इस बुध के प्रभाव में, बुध क्योंकि मीन राशि में नीच राशि में होता है, तो ऐसे में इस बुध के प्रभाव में क्या कमी आ सकती है, आज उसकी जानकारी भी मैं आपको दूंगा और किस तरह का प्रभाव पूरे जीवन पर यह बुध कैसा देगा, आइए मैं आपको उसकी जानकारी प्रदान करता हूं। बुध भी आप जानते हैं बुद्धिमत्ता का प्रमुख कारक ग्रह है। ऐसे में बारहवां भाव है खर्च का, तो ऐसा व्यक्ति अपनी बुद्धि का बहुत अधिक खर्च करेगा। किस प्रकार करेगा? तो ऐसे व्यक्ति के मन में कभी भी बात समाप्त ही नहीं होगी, बहुत अधिक बातें ऐसा व्यक्ति सोचता रहेगा, बहुत अधिक कल्पना करते रहेगा, बड़ी बड़ी कल्पना करते रहेगा कि बुध आखिर है तो एक कुमार ग्रह, तो कहीं ना कहीं उसमें भी एक युवराज के जो गुण है वो अधिक होते हैं, तो बड़ी सोच रखना, सब कुछ प्राप्त करने की इच्छा रखना, तो ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं ये बोल सकते हैं कि बहुत अधिक बातें सोचेगा, मन ऐसे व्यक्ति का कम शांत रहेगा। चंद्रमा के समान ही बुध भी जल्दी जल्दी राशि परिवर्तन करता है, इसीलिए बारहवें भाव में बैठा बुध अधिक बातें सोचना, अधिक कल्पना करना, अधिक विचारशीलता प्रदान करता यह बुध देखा गया है। इसके अतिरिक्त आप एक और बात देख पाएंगे कि जिनके भी बारहवें भाव में बुध होते हैं वो कार्य को कुछ अलग तरीके से करना चाहते हैं या कुछ नए तरीके से कार्य को प्रस्तुत करना चाहते हैं। इस तरह कुछ कार्य करेंगे जैसा अन्य नहीं कर पाए हो और अन्य को चौंकाने का प्रयास करेंगे। और ये बात भी होती है कि प्रकृति इसमें इनका साथ देती है। कैसे साथ देती है आप ये देख पाएंगे कि कोई भी घटना घटित हो जाती है तो अन्य के मन में कोई बात आए या ना आए, किंतु जिनके बारहवें भाव में बुध है, आप देख पाएंगे कि उन्हें प्रकृति द्वारा ऐसे कोई आइडिया दिए जाएंगे उस समय अवधि पर, जिस पर आगे कार्य करके वो सभी को चौंका देंगे। सभी सोचेंगे कि ये तो पहले से प्लानिंग करके आए थे कि ऐसा होने वाला और फिर मैं ऐसा करूंगा, लेकिन इनके मन में उसी परिस्थिति के आधार पर कोई ना कोई नई एक ऐसी तकनीक आ जाएंगी जिसके कारण ये उस परिस्थिति को संभाल लेंगे या उस परिस्थिति में अपना एक नया कुछ कार्य करके बता देंगे। तो ये प्रभाव होता है बारहवें भाव में बुध होने पर। हाँ, ये बात जरूर होती है कि मनमौजी स्वभाव के होते हैं, अपने अनुसार जो थोड़ा जैसा करना है वैसा करेंगे, ज़्यादा किसी के अंडर में रहना पसंद नहीं होता। सबसे पहले शुरुआत से बात करते हैं। अगर बात करें आपकी शिक्षा की, तो देखिए शिक्षा के लिए इस बुध का प्रभाव थोड़ा मिला जुला देखने को मिला, क्योंकि मैंने कैसा कहा कि ये मनमौजी स्वभाव का बुध बना देता है। अब मनमौजी स्वभाव आपके जीवन के हर क्षेत्र पर लागू होगा। आपका मन शिक्षा के लिए अगर करता है तो आप पूरी शिक्षा ग्रहण कर जाएंगे, उसमें कोई ये बुध रुकावटें उत्पन्न नहीं करेंगे, क्योंकि आपको बुद्धिमान ज्ञानवान तो बनाते ही है, तो कोई रुकावट उत्पन्न नहीं करेंगे। किंतु अगर आपके मन में नहीं है कि मुझे शिक्षा नहीं करना, तो फिर कितनी ही अच्छी अवस्था में बुध क्यों ना हो, आप शिक्षा नहीं करेंगे। कई बार आपकी शिक्षा पर केवल आपका नहीं, आपके घर परिवार के सदस्यों का, माता-पिता का भी विशेष एक प्रभाव आ जाता है। यह प्रभाव कुछ इस प्रकार देखने को मिला कि आप अपने जीवन में कोई ऐसे विषय को चुनते हैं जो आपके माता-पिता कहे, या उनकी कुछ इच्छा हो कि हाँ आपको ये करना चाहिए, तो आप उसमें बढ़ जाएंगे। और ये बात भी है कि आप सफलता भी प्राप्त करेंगे, क्योंकि ये बुध का प्रभाव ये देखने को मिला कि आपको खुद के लिए कोई काम करना हो तो भले आप उसमें लापरवाही कर जाए, किंतु अन्य के लिए करना हो तो आप उसमें कभी लापरवाही नहीं बरतते। जैसे अन्य ने कहा कि हाँ आप ये करो, भले आप शिक्षा स्वयं ही ग्रहण करेंगे, स्वयं के लिए ही करेंगे, किंतु अन्य ने कहा है तो आप कर लेंगे वो, और बिना किसी रुकावट के कर लेंगे, और अच्छी तरह से मेहनत करके अच्छे से अच्छे आप अंक भी ले आएंगे। ये बात ये बुध निर्मित कर देता है, क्योंकि आपको तेज बुद्धि वाला बनाता है, आप जल्दी सही बातों को सीख जाते हैं। और ये जल्दी सीखने के कारण ही, अब समझ लीजिए कई बार घर परिवार की स्थिति ऐसी नहीं होती कि शिक्षा आप अच्छी कर ले, तो अगर शिक्षा आपकी नहीं भी हो पाती किसी कारणवशात, तो भी आपके अंदर ये बुध ज्ञान तो बहुत अच्छा प्रदान करेंगे, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि आप बातों को जल्दी सीख जाते हैं, तो आप जहां भी जिस समाज में रहते हैं, जहां जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं, वहां पर प्रत्येक व्यक्ति को आप ऑब्जर्व करते रहते हैं। ये बुध आपको अच्छा ऑब्जर्वर बनाता है। हर परिस्थिति को आप समझते रहते हैं, उसको जानते रहते हैं किस प्रकार का प्रभाव इसमें बनने वाला है, कैसा आगे होने वाला है, ये आप कहीं ना कहीं सोचते हैं। और यही सब सोचते सोचते आपकी बुद्धि में हर परिस्थिति के हिसाब से कैसे कार्य करना है, कैसे निर्णय लेना है, उसकी एक अभूतपूर्व क्षमता आ जाती है।
ये बुध आपको ज्ञान का भंडार बनाते हैं और इसीलिए आप जहां पर भी रहे अपने ज्ञान को सदैव बांटते फिरते हैं। ये बात अलग है कि ये बुध आपको अधिक बोलने वाली प्रवृत्ति प्रदान कर देता है। अब वो किस प्रकार का बोलेंगे ये बुध पर आने वाले प्रभाव आपको बताएंगे। अब जैसे बुध पर शुभ ग्रहों का प्रभाव है तो अच्छी वाणी आपकी निकलेंगी, आप अच्छी बातों को बोलेंगे, तोल मोल करके बोलेंगे। किंतु अगर पापक ग्रहों का ही प्रभाव है या बुध यहाँ पर किसी अशुभ राशि में बैठे हैं तो फिर आप क्या बोल रहे हैं आपको खुद को पता नहीं लगेगा, या कुछ ऐसे शब्द बोल जाएंगे जिसके कारण आपको ही परेशानी का सामना करना पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए बुध जो होता है वाणी का भी कारक होता है। वाणी का प्रभुत्व बुध करता है और बुध का बारहवें भाव में होना, ये बारहवां भाव खर्च का है, तो जो भी ग्रह यहां से जुड़ेगा उससे जुड़ी वस्तुओं का व्यय तो होना ही है, खर्च तो होना ही है। अब बुध जैसा ग्रह बारहवें भाव में है तो ये आपको अधिक मात्रा में अपनी वाणी का खर्च करने के लिए प्रेरित करेगा। ये बुध आपको तीन प्रकार की कैटेगरी में आपको बदल सकता है। जैसे या तो आप ऐसे व्यक्ति बन जाए, अब वो अलग-अलग ग्रहों के हिसाब से बता रहा हूँ जोड़ करके कि कुछ जैसे ग्रहों का प्रभाव होगा वैसा प्रभाव, कि या तो ये बुध आपको ऐसा बना सकता है कि आप ज्यादा कुछ बोलते नहीं हो, आप केवल सुनते रहते हो पहले तो, अंत में एक मुख्य पॉइंट की बात बोली और वहां से अलग हो गए, मतलब जो मुद्दे की बात है वो बोल करके वहां से अलग हो गए, ज्यादा, ज्यादा कुछ लंबे समय तक ना बोले, थोड़ी सी बात करी लेकिन अपना जो मुख्य बात थी वो सामने वाले के सामने रख करके आप वहां से अलग हो गए। ये पहला तरीका हुआ, ये बुध आपको ऐसा बना सकता है। दूसरा ये हो गया कि ये बुध आपको बहुत बोलने वाला बनाए, आप चुप ही नहीं हो रहे हैं, सामने वाला परेशान हो जा रहा है कि कुछ उसको भी बोलने का मौका मिले, तो ये प्रभाव भी बुध दे सकता है। और मतलब बीच बीच में बोलते रहना, सामने वाला बोल रहा है उसकी बात को काट के सीधे बीच में आपने कुछ अपनी बात रख दी, ये प्रभाव भी ये बुध कमजोर होने पर ऐसा भी कर देता है। और तीसरा प्रभाव कि आप एकदम सभ्य और शालीन भाषा का उपयोग कर रहे हैं, बीच में बोल भी रहे हैं लेकिन जहां आवश्यकता हो, जहां सही अपनी बात रखना हो, ऐसा बीच में किसी को टोक नहीं रहे, एकदम सोच विचार करके परिस्थिति के हिसाब से आप बोल रहे हैं, तो ये प्रभाव तीसरे प्रकार से आता है। ये ग्रहों से ही निर्भर करेगा। शुभ ग्रह का प्रभाव जितना अच्छा होगा, बुध जितना बलवान होगा, उतने अच्छे शब्दों का, उतनी अच्छी भाषा का आप उपयोग करेंगे। खराब ग्रहों का ही प्रभाव हो तो आप फिर जो मन में आएगा वो बोलेंगे, और इसी के कारण कई बार परेशानी में भी आ जाएंगे। क्योंकि बुध का प्रभाव बारहवें भाव में है, तो ये भी देखने को मिला कि अन्य लोग आपकी बातों से ही आपको नुकसान पहुंचाने का कार्य कर सकते हैं, क्योंकि बारहवां भाव नुकसान का भी होता है, हानि का भी होता है। तो वाणी भाव का कारक आपका बुध बारहवें भाव में है तो ये बात तय है कि वाणी से भी नुकसान आपको हो सकता है, क्योंकि देखिए अति सर्वत्र आप जानते हैं कि वर्जित होती ही है। तो आप जहां पर भी अपनी वाणी की अति को कर देंगे वहां पर ये बुध भी थोड़ा नकारात्मक हो जाएगा और आपको थोड़ी प्रॉब्लम देना काम कर सकता है। इसीलिए जीवन काल में जब भी बोले तोल मोल करके और सोच विचार करके ही बोले तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। कई बार ये बुध, क्योंकि देखिए काल पुरुष की कुंडली में मीन राशि तो आती है बुध के प्रभाव में, तो बुध यहाँ पर कमजोर तो थोड़े हो ही जाएंगे और इसका प्रभाव ये ज़्यादा देखने को मिलेगा कि ऐसा व्यक्ति ज्ञानवान बुद्धिमान भले ही सब हो, लेकिन अपनी बात सामने वाले के सामने अच्छी तरह से व्यक्त न कर पाए। मन में हो ऐसे व्यक्ति के कि हाँ मैं अच्छा बता रहा हूँ, लेकिन ऐसा व्यक्ति सही बातों को नहीं रख पाए और अपनी बातों से न सामने वाले को प्रभावित कर पाए, न ही अपनी बातों को सही ढंग से समझा पाए सामने वाले को। अब ये तब होगा जब बुध कमजोर हो, मजबूत हो, गुरु का प्रभाव अच्छा हो तो ऐसा प्रभाव नहीं मिलेगा, व्यक्ति अपनी बात भी फिर अच्छे से रख पाएगा। लेकिन गुरु पर निर्भर करेगा कि गुरु की स्थिति कैसी है, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में गुरु का ही प्रभाव इस बारहवें भाव पर आता है, तो इसीलिए आपको उसका विचार जरूर करना है। बाकी बुध यहाँ पर हो तो निश्चित ही ऐसा व्यक्ति वाणी का उपयोग अधिक करता है। अब वो किस रूप में करता है ये व्यक्ति के स्वयं की बुद्धि विवेक पर निर्भर करता है। अच्छे रूप में करता है या केवल व्यर्थ में ही, या लोग इससे परेशान हो रहे हैं कि ये यहाँ पर ना आ जाए, नहीं तो कान पका देगा, ये आपके बारे में ना बोले, उसका ध्यान आपको ही रखना है। इस बुध का प्रभाव ये जरूर होता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी वाणी से ही अन्य लोगों को अपने साथ जोड़ लेता है। समाज के जो लोग होते हैं वो भी इसके साथ जुड़े होते हैं। दोस्त मित्र आदि की लंबी संख्या ऐसे व्यक्ति के साथ होती है। और ऐसे दोस्त नहीं कि जो केवल बस आज मिले और कल चले गए, या फिर इससे कोई साथ नहीं रखेंगे, इससे कोई मित्रता नहीं रखेंगे, साथ नहीं देंगे। ऐसे मिलेंगे जो हर वक्त इसका साथ दे, क्योंकि ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं उनके लिए करने वाला होगा, खर्च करेगा उनके ऊपर। कैसे करेगा उसकी चर्चा आगे करता हूं, लेकिन दोस्त मित्र आदि लंबी संख्या में मिलते हैं, लंबी संख्या भी होती है जिनसे ये ऐसा व्यक्ति जुड़ा हुआ होता है और उन्हीं जुड़े हुए लोगों से ऐसे व्यक्ति को भी कहीं ना कहीं सहायता मिलती रहती है। यहाँ जो खर्च की मैं बात बता रहा था कि देखिए बुध का काम है, बुध बारहवें भाव में है तो बुध को भी विष्णु की संज्ञा प्राप्त है, तो ये कहीं ना कहीं धन की स्थिति को भी निर्धारित करने का काम करता है। इस बुध के कारण ये देखने को मिला कि ईश्वर आपको इतना धन देते हैं कि आपको जो भी काम करना हो वो आपका कार्य कोई ना रोके। जब भी आवश्यकता हो आपको धन की व्यवस्था ये बुध करवाता ही नजर आएगा, किंतु उतनी ही मात्रा में जितनी आपकी आवश्यकता हो। मतलब तोल मोल करके आपको धन मिलता है जीवन में और उससे ही आप अपने जीवन में जो भी कार्य है उसको पूरा कर लेते हैं। खर्च की बात करेंगे तो खर्च कई बार अधिक आप कर लेते हैं, क्योंकि बुध भी चंद्रमा के समान जल्दी जल्दी चलने वाला ग्रह है, तो जल्दी जल्दी चलेगा तो वो जल्दी ही आपके खर्च को बढ़ा भी देता है। मतलब आपके मन में आया कि हाँ खरीदना है, आपने ज़्यादा सोचा विचारा नहीं, धन का खर्च कर दिया, ये प्रभाव आ जाता है।
और ये बुध स्वयं से ज़्यादा कई बार दूसरों पर खर्च की स्थिति निर्मित करता है। यानी आपने ये किया कि अपने दोस्त मित्र आदि को सबको एकत्रित कर लिया और सभी को आप एक अच्छी पार्टी दे रहे हैं, सबको अच्छा भोजन करवा रहे हैं। आपके समाज के लोग थे, आपने उन सबको एकत्रित किया, उन सबको भोजन करवा रहे हैं। तो इस सबसे भी आपके, अब उनको पार्टी देना, उनसे आपके अच्छी बॉन्डिंग तो हो जाएँगी, किंतु आपके धन का खर्च तो हो ही जाएगा। और धन का खर्च होने से आप बड़ी धनराशि खर्च करने के बाद में जाकर के सोचते हैं कि थोड़ा सा इसमें बचाव करना था क्योंकि ये परेशानी आ रही है, अब इससे ये परेशानी आ रही है। तो इसलिए आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। बुध मैनेजमेंट क्षमता के कारक है और बारहवें भाव में अगर कमजोर हो तो मैनेजमेंट क्षमता को ही सबसे कमजोर कर देते हैं। फिर आप परिस्थिति के हिसाब से काम तो कर लेंगे, लेकिन परिस्थिति को हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए आपको ये ध्यान रखना है कि मैनेजमेंट बना करके रखें कि समय कितना धन खर्च किया जाना चाहिए, इसका मैनेजमेंट आपके पास अच्छी तरह होना चाहिए। अगर ये होता है तो धन की आपको चिंता नहीं करना पड़ेगी। अब धन आगमन की बात करें तो ये बुध करवा देता है, आप अपनी मेहनत से, अपनी वाणी से, अपने कॉन्टेक्ट से अच्छा धन लाभ कर लेते हैं। और आपको अपने जीवन में ऐसे करियर की ओर भी बढ़ना चाहिए जिसमें आपको अपनी वाणी का उपयोग करना पड़े, अपने कॉन्टेक्ट लोगों से जोड़ करके रखना पड़े। पब्लिक से जुड़ा यानी कोई भी काम करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। पब्लिक सेक्टर से आप जुड़ जाइए, आप नौकरी करें, व्यापार करें, कुछ भी क्यों ना करें, किंतु ये जरूरी है कि आप अपने कार्य में कुछ ऐसा करें जिससे आप पब्लिक से जुड़े रहे, पब्लिक का साथ रहे, या पब्लिक के लिए ही कार्य करें, उनको कंसल्ट करे, उनको कुछ सलाह दे या उनको कोई परामर्श दे, किसी न किसी प्रकार से कोई भी काम क्यों ना करे, लेकिन उनसे जुड़ा होना चाहिए, उनसे आपको डेली बेसिस पर मिलते रहना पड़ता हो। तो ये आपके कार्य में अगर बुध का उपयोग आ जाएगा तो बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। ये बुध आपको फॉरेन कंट्री में ले जा सकता है। आपकी वाणी तो अच्छी होती है, ज्ञान भी अच्छा होता है, लंबी दूरी की यात्रा ये बुध करवा सकता है, मार्केटिंग स्किल भी अच्छी होती है, तो कई बार इससे जुड़े कार्यों में भी सफलता देता है, यानी खराबी नहीं होती इस बुध में। बस आवश्यकता है सही तरीके से तोल मोल करके कार्य करने की। ये आप कर लेते हैं तो बस फिर आपको चिंता नहीं करना पड़ेगी, इस बुध का परिणाम आपको अच्छा मिलेगा और कहीं ना कहीं आप सभी स्थिति को अपने पक्ष में अच्छी तरह फिर बनाए रख पाएंगे। तो ये कुछ है बुध का बारहवें भाव में होने पर प्रमुख प्रभाव। नीच राशि में जैसे काल पुरुष की कुंडली पर होते हैं तो बस वही कि इसका नकारात्मक प्रभाव आप अपने जीवन में अधिक न बढ़ाए, यानी सोच विचार करके बोले। कई बार होता है कि कुछ भी बोलना, जल्दीबाजी में बोलना, ये सब चीज़ें नकारात्मक बुध की निशानियां हैं। तो इसीलिए सोच विचार करके बोले। स्किन संबंधी प्रॉब्लम, दांतों में प्रॉब्लम, मुंह से जुड़े कुछ रोग होना, ये सब ये बुध में आ जाता है। नहीं तो अगर बलवान हो तो ये बुध आपको डॉक्टर बना सकते हैं, एमबीबीएस अच्छा बना सकते हैं, मतलब ज्ञान में कोई कमी नहीं करेंगे। आप आगे बढ़ेंगे तो हर क्षेत्र में ये बुध आपके लिए रास्ता खोल देंगे, किंतु जरूरी है कि आप उसके लिए अच्छी नींव स्थापित करें और उसके लिए अपने कार्य क्षेत्र में फोकस रहे, ज़्यादा ऐसा भटकाव स्थिति निर्मित ना होने दे। और दूसरे नंबर पर शिक्षा सही तरीके से प्रयास करें उसके लिए भी, और साथ में जिनसे भी जुड़ते हैं वो कुछ ऐसे लोग हो जो भटकाने का काम ना करे, सही मार्ग पर आपको आगे बढ़ाए। और दूसरे नंबर पर आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि मैनेजमेंट आप सही बना करके चले, धन का हो, आपके जीवन का हो, आपके समय का हो, ये सब आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और ये मैनेजमेंट आप बना लेते हैं तो आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, किसी प्रकार चिंतित नहीं होना पड़ेगा। अन्यथा वही बात है कि आप अपनी वाणी के कारण बदनाम हो, आपको परेशानी का सामना करना पड़े, आप कुछ बोल दे और उसके कारण फिर आपको अन्य लोग कहीं ना कहीं थोड़ा उसके बा-, आपके बारे में फिर गलत बातें बोले तो वो सब बातें बढ़ जाएंगी। तो उसका ध्यान रखें जिससे आपको कोई चिंता का प्रभाव देखने को न मिले। इस बुध का अच्छा प्रभाव लेने के लिए सबसे अच्छा ये देखने को मिला कि धार्मिक क्षेत्रों की यात्रा करते रहना। हर कुछ कुछ समय पर आप अगर धार्मिक क्षेत्र की यात्रा करते रहेंगे तो आपके लिए इस बुध का प्रभाव बहुत अच्छा रहेगा। बाकी बुध से जुड़ी वस्तु का दान करना, पक्षियों को दाना डालना, गाय को हरा चारा खिलाना, गणेश जी की पूजा करना, ये सब बुध के उपाय आप जानते ही हैं, इन्हें करते रहे, इससे आपको इस बुध का परिणाम और अधिक अच्छा प्राप्त हो पाएगा। बाकी आज जो मैंने आपको जानकारी दी आपके जीवन से कितनी मिलती नजर आई, ये भी आप वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।